हलो स्टोएंट, वेलकम टो एकोटर अकैडमी धरदून और फिर से मैं आप लोग लिए एक और वीडियो लाया हूँ, इस बार लाया हूँ, पॉलिटी का, यहनि कि जो आपका सिलिबस है, उसमें जो आपकी पॉलिटी है, वो आपको किस धंग से और किन किताबों से पढ़नी मिलिए है कि उसमें इंडियन पॉलिटी क्या दे रखा है, तो देखिए, बहुत छोटाता सिलिबस दे रखा है, विदिन एक हफ्ता खतम हो जाए, अगर यह हम लोग मान के चलें, कुर्शन और इंडियन पॉलिटी और इकनॉमी विल बी बेस्ट और इंडियन पॉलिटी, क यही वर्ट दे रखा है, इंडियन पॉलिटी, कॉंस्ट्यूशन, पंचायती राज, और कम्यूटी डेफलोप्मेंट, यानि कि इन चार वर्ट के बेसेस पे आपको अपने आरो और ए आरो का जो पॉलिटी का जो सेलिबस है, वो बस आपको तयार कर देना है, आयोग ने य यह एक चार वर्ट के बेसेस पे दे रिया, अब अगर हम बात करें कि अगर हमको इसको समझ्या कि यह कैसे किया जाएगा, तो अभी मार्किट में दो सबसे बेस्ट किताब है और दोनों के ही नाम आपको बड़ी अच्छी तरीके से पता है, जो एक-दो साल से त्यारी कर र राज्य वेवेस्ता, मेरी रिकमेंडेशन आपको यह रहीगी कि इन दोनों किताबों को शुरू करने से पहले आप लोग एक किताब खरीदिया मार्किट से वह है आपकी प्रतियोगीता-दरपण की इंडियन पॉल्टी, यानि कि प्रतियोगीता-दरपण की भारतिये सम्य पहले इस किताब को खतम करना, उसके बाद आप इन दो किताबों पे जब कर सकते हैं, अब मैं अगर आप लोग प्योरली आरो आरो के और लूर पीजियस के मूट से ही हैं, तो मैं एम लक्षमी कांद आपको बाद में रिकमेंड करूंगा, पहले आप जाएं इधर किताब क परिक्षा माने की तरफ भारती राजवेस्था एवं ठीक है, भारती समिंदान और राजवेस्था, तो पहले इस किताब की तरफ हम जाएं, अब आपको ये समझना है कि इस किताब को क्या शुरू से लेकर आखरी तक पूरा पढ़ना है या कुछ चुनिंदा टॉपिक्स पहले खतम करना है, तो देखो जैसे आपका पता है कि आपका 18 जून को जो है आपका फ्रेलियंस है, मोटा मोटा दो मैने आप लोग के पास है, तो अब जो पुराने स्टुएंट है वो भी इस बात को समझ लें और जो नए तियारी कर रहे हैं वो भी इस बात के चल लें कि अभी आपको सबसे पहले जो टॉप आपके चैप्टर से हैं जिससे सबसे अदर कुश्चन आने की पॉसिबिल्टी होती है, पहले आप वो खतम करेंगे, तो सबसे पहला एक तो आपको करना है कि मैं यहां से और वाइस लेके चलूँ, तो सबसे पहला है आपका आर्टिकल यानि कि अनुचेद एक से शुरू करता हुए, आर्टिकल वन से शुरू करता हुए, फिफ्टी वन ए तक, ठीक है, यह सारे के सारे आर्टिकल जो हैं बच्चों वो आपको खतम करने हैं, वन से फिफ्टी तक, इस सेक्शन से आप मान के चलिए, लगभग दो से लेकर तीन जो questions हैं, वो आपके exam में आते हैं, आर्टिकल वन से लेकर फिफ्टी वन तक, इसमें आपका union of state आ गया, इसमें आपका citizenship आ गया, इसमें आपका fundamental rights आ गया, इसमें आपका DPSP आ गया, इसमें आपका fundamental duties हो गया, तो यह दो से तीन question उनके favorite हैं, आपके PCS के लोग से वाय होग संसत बोलते हैं, ठीक है, पिछली वार comment आते हैं की sir, हिंदी में बोली है, इंगली मैं गिमली मैं जो पढ़ाता हूं, इंगली में पढ़ाता हूं, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं कि हिंदी वाले, जो बच्चे हैं वो भी मेरी बात को समझे हैं, और मैंने एक course भी तयार क समझ में और डेटा भी दबंद अछा मिल जाता है क्या वापस आते हैं तो पारलिमेंट में क्या क्या भ입니다 में आप लोग सबा राजसबा और किसके राशपती यानि कि लोग सबा रासबा और प्रेशन के बारे में पढ़ेंगे जितने आर्टिकल्स हैं जितने इनके काम हैं सारे चीज़ है लग बाग मान के चलना दो से तीन कुशन दुबारा यहां से आने की पूरी पॉसिबिल्टी है इसी तरीके से तीसरा जो आप लोग को चैप्टर लेंगे वो लेंगे स्टेट लेजिसलेच अब स्टेट लेजिसलेचर में क्या आता है बच्चों स्टेट एसेंबली आता है जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं विधान सवा स्टेट काउंसल आता है जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं विधान परिशद और हमारे गवर्नर साम आते हैं ठीक है तो वह सारी में आप लोग क्या बढ़ेंगे पंचायत के बारे में और आपके मुंसिपालिटी के बारे में ठीक है पहले खत्म करना पंचायत उसके बाद खत्म करना मुंसिपालिटी यह हो गया चौथा टॉप ठीक उसके बाद पांचमा जो आप टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे constitutional bodies के बारे में समयधानिक जो संस्थाएं हैं उनके बारे में आप पढ़ना शुरू करेंगे जैसे कि election commission हो गया काग हो गया attorney general of India हो गया UPSC हो गया state PCS हो गया यह सब के बारे में आप किसमें पढ़ेंगे constitutional body के बारे में structure क्या है ठीक यह सब चीज है छट्वा टॉपिक आप जो लेंगे वो लेंगे non constitutional bodies जैसे कि नीतियायोग हो गया ठीक है इस तरीके से बहुत सारी आपकी क्या है non constitutional bodies है उनके बारे में आप लोग इसमें खतम करेंगे उसके बारे में अग़र मैं बात करूं तो फिर आप लेंगे किया your पढ़ना किश्रे करें जो आफ यूटीज है कैसे बनी कब बनी क्या उनकी पावर्स है वो हुं उसके बारे में उसके बाद तो यह आठ टॉपिक खतम करो लगभा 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 70-80% सिर्वर्स जो है आपका इनी यहाठ टॉपिक से घुमा फिरा के पूछा जाता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है फिर से शेर कीजिए लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और 18 जून को दिमाग में रखते हुए जितना धिन भर में आप पढ़ सकते हैं मैं फिर से बोलूँगा अपना टार्गेट रोज का बना कि रोज आपको लगभग लगभग अगर आप जौब करते हैं तो सुबह के तीन घंटे निकालिए शाम के या रात के तीन घंटे कालिए छे घंटे पढ़ने पढ़ने हैं और आप प्योली स्टूडेंट हैं को एक घंटा दूसर पर उठाया पंदर भीस मिनट रेस्ट किया ठीक है इस तरीके से आपको पढ़ना है मैं फिर बोलना हूं कॉम्पटिशन बहुत टफ है लेकिन इस बार यह हो रहा है कि जैसे बहुत बुरी बात है सैड न्यूज में पहली बोल रहा हूं कि जैसे आपक क्टेंट्स जो है वो डिष्ट होते जा रहे हैं ! पहले एक चैंडियोट गारा जो क्यों कैसी की बात करंओब by significantly बहुत मलकृए बहुत की साड है की बिल्कुल एग्जाम हो गйा फिरी कैंसे हो नहुंज कर दिया रहेंगे जो आपके अपर PCS के लिए वो आर यारो को नहीं छोएंगे क्योंकि अपर पीस का एक अलग लेवल चल रहा होता है क्योंकि सुनने में है पूरा अक्वार होगे थू कि आपर PCS का लेवल UPSC के बराबर हो गया तो उनका एक अलग एक ग्रूप बनता जाएगा एक ग्रूप ऐसा बनेगा जो सिर्फ लोर PCS के त्यारी कर रहा होगा उसमें कॉंसेट्रेट होगे कर रहा होगा एक ग्रूप ऐसा बनेगा जो अभी वीडियो वाला होने वाला है या ग्रूप C के जो होने वाले है तो कंपडिशन टफ है मैं बार बार बोड़ रहा हूं लेकि क्या होगी अब डिविजन होते ही आ रहे हैं तो इस साल अच्छा मौका आप लोग के लिए कोई अगले साल एलेक्शन है इस साल मुझे पूरी उमीद है और मैं भगवान से प्रीवी करता हूँ कि टाइम पे सारे एक्जाम हो और आपके सारे रिजर्ट आए